तो गाइस अब शुरुआत होने जा रही है रसायन विज्ञान पार्ट टू। भाई साहब नाम सुन के तो मेरा मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। ये ही वो किताब है जिससे आप पार्ट टू पढ़ोगे। ये बुक जो है एनसीईआरटी का है। तो पहले मैं बता दूं पार्ट टू देखो यार, पार्ट टू बहुत बढ़िया मतलब है तो इतनी पतली बुक, जबकि मैं बताऊं इससे दुगुना था फर्स्ट वाला। पार्ट वन जो है इससे दुगुना है और दुगुनी मोटी है, ये पतली है, लेकिन इसको हल्के में मत लेना। इसको मेरे दोस्त मेरे साथी हल्के मत लेना, टैब दे दीजिए, ठीक है। ये आपको मैं दिखाता हूं चीजें रसायन विज्ञान भाग टू में क्या चीजें कैसे हैं, ठीक है। सबसे पहली बात, आप लोग कैसे हो? उम्मीद करता हूं चेला बहुत बढ़िया होंगे। हेलो सर, हेलो हेलो। आज हम बेसिकली जान लेंगे क्या कैसे पढ़ना है हमें, कब पढ़ना है। ये रसायन विज्ञान पार्ट टू है और कक्षा बारहवीं के लिए है। ये तो नया बैच ज्वाइन करने के लिए आप दो सौ निन्यानवे में ज्वाइन कर सकते हैं। ऑफर को दिवाली तक बढ़ा दिया गया है। दो सौ निन्यानवे वाला ऑफर जो था उसको बढ़ा दिया गया वन वीक तक, यानी एक हफ्ते आप फटाफट कॉल करके मात्र दो सौ निन्यानवे में ही ज्वाइन कर लो, ठीक है। चलिए फिलहाल में साथियों रसायन विज्ञान जो पार्ट टू है हमारा, क्या है पार्ट टू, और वो पार्ट टू हम पढ़ने वाले हैं, मजा आएगा, ठीक है। तो आप लोग तैयार हो कि नहीं, एक बार शेयर कर दो क्या क्या कैसे पढ़ना है। ये जो बुक है ये एनसीईआरटी की बुक है। कितना रुपया मिल जाएगा सर ये? मैं तुम लोग को बता देता हूँ कितने, हाँ एक सौ पैंतीस रुपया मिल जाएगा। ये बहुत सस्ती बुक है, महंगी बुक नहीं है। एक सौ पैंतीस रुपए में, रुपए एक सौ पैंतीस में ये हमें मिल जाएगा। क्या होगा, एक सौ पैंतीस रुपया मिल जाएगा। बहुत ज्यादा पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं। जब जाओगे आप तो देखो एनसीईआरटी, एनसीईआरटी, ये एनसीईआरटी की बुक है, National Council of Education Research and Training. तो एनसीईआरटी पैटर्न हर जगह अब चल रहा है, ये आप भी जानते हो। तो ये एनसीईआरटी की बुक है और जो ज्यादा महंगी नहीं है, एक सौ पैंतीस रुपये है। तो पहली बात, पढ़ने से पहले ही मैं बता दूं, हर एक बच्चे के पास, सभी स्टूडेंट के पास, सभी स्टूडेंट के पास ये बुक होनी चाहिए। सभी स्टूडेंट के पास पास ये बुक होनी चाहिए, होनी चाहिए। हाथ उठा। ओके रितेश, चलो सबके पास है, किसके पास है, है ना? कमेंट में बता दीजिएगा किसके किसके पास है, किसके पास नहीं है। अब अभी तक टोटल हमने कितने चैप्टर पढ़े पार्ट वन में? पार्ट वन जब हमने पढ़ा तो पार्ट वन में टोटल हमने नाइन चैप्टर्स पढ़े, नाइन चैप्टर्स, ठीक है, क्लियर है। अब पार्ट टू में हम कितने चैप्टर्स पढ़ेंगे मैं दिखाता हूं आपको, ठीक है। पार्ट टू में आपको हम टोटल पढ़ाने वाले हैं चीजों को। ये है आपका, यस सर, नहीं है सर, नहीं है तो एक सौ पैंतीस रुपया खर्च करना अब मिल जाएगा। नौ उसमें पढ़ लिया और टोटल सोलह तक पढ़ना है, ठीक है। टोटल क्या होगा, सोलह तक पढ़ना है दोस्त। यानी पार्ट वन की बात अगर करें हम तो पार्ट वन में हमारा एक सौ नौ तक पढ़ लिया। पार्ट वन में चैप्टर नंबर एक से नौ तक, कहाँ चैप्टर नंबर एक से चैप्टर नंबर नौ तक हमने पढ़ लिया पार्ट वन में। अब पार्ट टू में मेरे साथी, मेरे दोस्त, पार्ट टू में हम क्या करेंगे, चैप्टर नंबर टेन से स्टार्ट करेंगे और चैप्टर नंबर सिक्सटीन तक जाएंगे। यानी इसमें सात चैप्टर ही पढ़ना है। इसमें क्या करना है मेरे दोस्त, मेरे साथी, मेहनत से हमें total only total only seven chapters पढ़ना है। पहले वाले से तो आसान है, लेकिन नहीं, ये सेवन चैप्टर जो है ना, एकदम सब कुछ याद आ जाएगा पढ़ने में। Aliphatic, aromatic, aromatic, halo alkane, halo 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 halo, हैं। अब तो मेरे साथ बोलो कितने चैप्टर पढ़ने हैं इसमें? अरे बोलो यार, दम लगा के पढ़ेंगे, मजा आ जाएगा, क्योंकि जब तक तोड़ना नहीं है तब तक छोड़ना नहीं है। क्लियर है? ठीक है। अभी अब बताते हैं chapter number one. Chapter number one सबके बारे में बताता हूं। चैप्टर नंबर वन जिसका नाम क्या है, नाम बताओ मेरे साथ, हेलो एल्केन एवं halo arene. Halo halo chapter, इसका नाम है हेलो एल्केन। क्या नाम है? हेलो एल्केन तथा हेलो एरीन तथा हेलो एरीन, मतलब ये पढ़ना है। पहली बात, ये बहुत मस्त चैप्टर है, ठीक है। हेलो एल्केन एवं हेलो एरीन, ये चैप्टर नंबर टेन है। इसमें लगभग आठ पॉइंट है। टेन पॉइंट वन है, टेन पॉइंट टू है, टेन पॉइंट थ्री है, टेन पॉइंट फोर है, टेन पॉइंट फाइव है, टेन पॉइंट सिक्स है, टेन पॉइंट सेवन है, टेन पॉइंट एट है, मतलब लगभग लगभग आठ पॉइंट है लगभग। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आठ दिन में खत्म हो जाए, कम से कम एक हफ्ते मतलब लगेगा, आठ दिन अच्छा से लग जाएगा। अगर अच्छे से हम पढ़ेंगे तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, क्योंकि एनसीईआरटी में जो चीज़ें दिया, पहला आपका दे दिया है वर्गीकरण दे दिया, जैसे देखिए पहला आपका दे दिया कि भाई क्लासिफिकेशन कीजिए, वर्गीकरण कीजिए, ये आपका वर्गीकरण हो गया। दूसरा हो गया आपका नाम पद्धति दे दीजिए, नाम पद्धति हो गया, ठीक है, नाम पद्धति, ठीक है। फिर आ गया सी एक्स आबंध की प्रकृति हो गया, आबंध, आबंध की, आबंध की प्रकृति लिख लीजिए। जिसके पास एनसीईआरटी की बुक नहीं है वो लिख ले, जिसके पास है वो भी लिख ले, इसको हल्के में ना ले क्योंकि बाद में कंफ्यूज हो जाओगे क्या क्या पढ़ना है। टॉपिक वाइज लिखो। अच्छा एपी कोई बात नहीं है, जो बुक नहीं खरीदना चाहते हैं, एक सौ पैंतीस रुपया नहीं खर्च करना चाहते हैं, वो कमेंट में कह दीजिए, मैं लिखवा ही दे रहा हूँ पूरा, ठीक है। कमेंट बॉक्स में एक बार बताइए कि हाँ सर हमारे पास नहीं है। एल्किल एल्डिहाइडो के, एल्किल देखो, एल्किल हाइलाइडो के, एल्किल हाइलाइडो, एल्किल हाइलाइडो के विरचन की विधियां, के विरचन की विधियां, के विरचन की विधियां, अरे विधियां, ठीक है, विरचन की विधियां, बनाने की विधियां, यही होता है विरचन हमारा। टेन पॉइंट फाइव कह रहा है हेलो, हेलो एरिनो का विरचन, ये हेलो, हेलो एरिनो का, हेलो एरिनो का, का विरचन, विरचन, ठीक है, हेलो एरिनो का विरचन। फिर भौतिक गुण आ गए इसके, भौतिक गुण, ठीक है, ये आपके आ गए भौतिक गुण, ठीक है। अभी देखो रासायनिक अभिक्रियाएं, रासायनिक, रासायनिक अभिक्रियाएं क्या हो गया, रासायनिक अभिक्रियाएं हो गया, ओके, ये आपका हो गया रासायनिक अभिक्रियाएं, ठीक है। इसके बाद टेन पॉइंट एट है पॉलीहैलोजन यौगिक, पॉली हैलोजन, हैलोजन यौगिक, पॉलीहैलोजन यौगिक, ठीक है, ये आपका हो गया। मतलब इतनी सारी चीजें, मजेदार चीजें गाइस हमें पढ़ना है, क्या मजा आएगा कि ना? एक बार मुझे बताओ मजा आएगा कि नहीं आएगा? बोलो सर आज मेरा केमिस्ट्री अच्छा, बहुत बढ़िया, तो लिख लिया सभी ने, आगे चलें चैप्टर नंबर, अरे ये टेन है चैप्टर नंबर यार, चैप्टर नंबर वन नहीं, टेन है, मतलब पार्ट टू का वन ही माना जाएगा लेकिन टेन माना जाता है। तो सभी ने लिख लिया, नोट डाउन कर लिया एक एक पॉइंट को, आगे चलें। यस सर है, है चाहे नहीं, कॉपी पे लिखो। ससुरा जब तक प्रैक्टिस नहीं करेगा राइटिंग कैसे सही होगा? बिना प्रैक्टिस के नंबर नहीं आ सकता। हाँ, बिना प्रैक्टिस के अपने आप को भूपत समझते हो तो फिर समझो कोई फायदा नहीं होना वाला अपने आप को भूपत समझने से। चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं, चैप्टर नंबर इलेवन पे। चैप्टर स्क्रीनशॉट ले लो यार खटाक से, रुको इधर से ले लो, रुक जाओ। Just well classes सब लोग लगा देना कि पार्ट टू अभी स्टार्ट हो गया है, खत्म हो जाएगा यार, इतना थोड़ी है, खत्म नहीं होगा। चलो आओ नेक्स्ट पॉइंट पे, अगला point chapter number ten, chapter number eleven, ten तो हो गया, अब इलेवन। इसका नाम है आपका एल्कोहल फिनाल एवं ether. Alcohol phenol, alcohol phenol, phenol एवं ईथर, एवं ईथर, ठीक है, एल्कोहल फिनाल एवं ईथर। दो सौ निन्यानवे रुपया में अगर आपको फुल कोर्स फिर से मिल रहा है तो मैं कह रहा हूं सात दिन का मौका है, लूट लो। आप हमारे इस नंबर पे तिरासी अट्ठारह बयालीस पंद्रह तिरासी पर कॉल करके तुरंत लूट लो, कॉल करके तुरंत के तुरंत लूट लो, ठीक है। और कहो सर मुझे न्यू बैच ज्वाइन करना है, ऑफर के साथ मुझे दे दीजिए, तो मिल जाएगा तुमको तुरंत, ठीक है। चलो अगला पॉइंट मैं लिखवाता हूं तुम्हें बहुत शानदार तरीके से। इसमें इले, इसमें थोड़ा कम है, इले पॉइंट वन, इलेवन पॉइंट टू है, ठीक है, इलेवन पॉइंट थ्री है, इलेवन पॉइंट फोर है, इलेवन पॉइंट फाइव है, इलेवन पॉइंट सिक्स है, इलेवन पॉइंट हाँ सिक्स तक ही है, सिक्स तक ही है। अब आओ इसमें बताते हैं, इलेवन पॉइंट वन में है, फिर इसमें वर्गीकरण है, हमेशा वर्गीकरण मिलेगा, क्लासिफिकेशन है, इसमें ज्यादा समय लगेगा नहीं। नाम पद्धति है, क्या है? नाम पद्धति है। अरे यार हर एक टॉपर के जुबान पे सिलेबस होता है, तो क्या तुम्हारे जुबान पे सिलेबस है? किस नंबर पे कौन सा चैप्टर है, चैप्टर वन का नाम क्या है, चैप्टर टू का नाम क्या है, याद है? हाँ, अगर याद नहीं है तो गलती कर रहे हो फिर, ठीक है।
प्रक्रियात्मक, प्रक्रियात्मक समूहों की संरचनाएं, समूहों की संरचनाएं, संरचनाएं, ठीक है, ये हो गया। 11.4 है एल्कोहल और फिनालों का विरचन। क्या है? एल्कोहल, एल्कोहल एवं, एवं फिनालों का, फिनालों का विरचन, फिनालों का विरचन, विरचन, ठीक है। 11.5 की बात करते हैं। 11.5, 11.5 है औद्योगिक महत्व के कुछ एल्कोहल, औद्योगिक, औद्योगिक महत्व के कुछ एल्कोहल, ये आप लिख लीजिए, महत्व के कुछ एल्कोहल जो हमारे इंडस्ट्रियल में यूज होते हैं उस टाइप के एल्कोहल की बात कर रहा है, उसके महत्व के लिए, ठीक है। 11.6 है ईथर आपका, क्या है? ईथर। तो इतनी सारी चीजें आपको चैप्टर नंबर 11 में पढ़ना है और इससे ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना है। अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी है, एनसीईआरटी, इसके अकॉर्डिंग ही आपको पढ़ना है, ठीक है। Just well classes है ना आपके लिए, इंग्लिश की, बायोलॉजी की सारी CLASSES चल रही हैं धड़ाधड़ धड़ाधड़ धड़ाधड़, ठीक है दोस्त। सर मेरे पास नहीं है बट बाई कर लो, कोई बात नहीं, लिख लो, नहीं है तो। कितने लोग लिख चुके हैं? राइटिंग अच्छी, अब मेरे पास कॉपी भेज देना सब लोग, मेरे पास कॉपी जरूर भेजिएगा। तिरासी अट्ठारह बयालीस पंद्रह तिरासी, तुरंत कॉल करो और तुरंत कहो सर मुझे ज्वाइन करना है, सर मुझे ज्वाइन करना है। देखो सर ही तुरंत ज्वाइन कर देंगे। ओके, बहुत बढ़िया, चले आगे, चलो स्क्रीनशॉट ले लेना। चैप्टर नंबर बात करते हैं, चैप्टर नंबर आपका 12, चैप्टर, चैप्टर नंबर 12, जिसका नाम क्या है? एल्डिहाइड कीटोन एवं, जिसका नाम है एल्डिहाइड, ठीक है, एल्डिहाइड कीटोन। मैं चाहता तो प्रिंट करा छाप के लाता, लेकिन नहीं अच्छा लगता है, लिख लिख के पढ़ाने में मजा जो है ना भाई, वो कभी नहीं है। एवं कार्बोक्सिलिक अम्ल, कार्बोक्सिलिक कार्बोक्सिलिक अम्ल, ठीक है, ये आपको पढ़ना है। ये चैप्टर का नाम है। इसमें क्या है, इसमें थोड़ा सा लंबा है। इसमें आपका अगर शुरुआत होता है 12.1 से, तो इसमें 12.2, 12.3, 12.4, 12.5, 12.6, 12.7, 12.8, 12.9 एंड 12.10, 10 तक इसमें पढ़ना। इसमें है थोड़ा लंबा, इसमें लगेगा समय। जी हाँ, ये है लंबा और इसमें लगेगा बाकायदा समय, ठीक है। चलिए इसको लिखना शुरू करते हैं। आर यू रेडी गाइस? लिखने के लिए आप लोग तैयार हो? बोलो। पहला है कार्बोनिल, कार्बोनिल यौगिकों का नामकरण एवं संरचना। कार्बोनिल यौगिकों का, यौगिकों का नामकरण क्या है? नामकरण एवं, एवं संरचना, एवं संरचना, ठीक है, ये है पहला आपका। उसके बाद आपके एल्डिहाइड एवं कीटोनों का विचलन है। एल्डिहाइड, एल्डिहाइड एवं कीटोनों का, कीटोनों का विरचन है। विरचन मतलब बनाने की विधियां। समझ रहे हो दोस्तों, मेरे प्यारे साथियों, कमेंट करके बताइएगा एक बार, ठीक है। 12.3 है भौतिक गुणधर्म। क्या है? भौतिक, भौजी के नहीं, भौतिक, भौतिक गुणधर्म है, ठीक है। 12.4 क्या है? रासायनिक अभिक्रिया है। रासायनिक, ये है आपका दोस्त, याद रखना, कोई पूरे इंडिया में 299 में इतने शानदार से चीजें से नहीं पढ़ाएगा। एल्डिहाइड एवं कीटोनों का उपयोग, एल्डिहाइड 5 है, एल्डिहाइड एवं कीटोनों का उपयोग, एवं कीटोनों का उपयोग क्या है? कीटोनों का उपयोग है, एल्डिहाइड एवं कीटोनों का उपयोग, ठीक है। कार्बोक्सिलिक समूह की नाम पद्धति संरचना, कार्बोक्सिलिक समूह की, समूह की नाम पद्धति व संरचना, नाम पद्धति एवं संरचना, एवं संरचना, ठीक है। 12.7 क्या है? कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाने की विधियां। 7 क्या है? देखना, छोटा छोटा लिखना है ताकि हो जाए। कार्बोक्सिलिक, ठीक है, कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाने की की विधियाँ विधियाँ, ठीक है। 12.8 है आपका भौतिक गुण, यहाँ पे आ गया, मतलब ये आपका भौतिक। लिखते जाओ दोस्त, यही तुम्हारी जिंदगी में काम देने वाले हैं, यही तुमको मजा आएंगे। और चैप्टर टू तुम पढ़ पा-, पार्ट टू पढ़ोगे बढ़िया से, ठीक है। सच कह रहा है दीवाना, दिल ना किसी से लगाना। रासायनिक अभिक्रियाएं क्या होता है दोस्त? रासायनिक अभिक्रियाएं, ओके, रासायनिक अभिक्रिया। 12.10 क्या है? कार्बोक्सिलिक अम्लों के उपयोग, कार्बोक्सिलिक, कार्बोक्सिलिक अम्लों के उपयोग, अम्लों के उपयोग। ये आपका टोटल रहा चैप्टर नंबर 12। स्क्रीनशॉट ले लो। अब इसके पास मैं बताता हूं तुम्हें 13 में क्या क्या पढ़ना, अब मजा आएगा, अब इजी होता जाएगा। अब इस चैप्टर के बाद ज्यादा चीजें याद करने वाली रहेंगी। यानी चैप्टर अगर हम 13 की बात करें, चैप्टर अगर हम 13 की बात करें, किस चीज की? 13 की, जिसका नाम है एमीन, इसका नाम ही है एमीन, ठीक है, एमीन। इसमें क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। 13.1 है, 13.1, 13.2, 13.3, 13.4, 13.5, ठीक है, इसमें भी 10 तक है। 13.6, 13.7, 13.8, 13.9, 13.10, 10 तक इसमें भी पढ़ना है। क्या क्या है दिखाते हैं आपको शानदार तरीके से। पहला एमिनो की संरचना, पहला क्या है? एमिनो की संरचना, ठीक है। दूसरा क्या है? वर्गीकरण, दूसरा क्या है? वर्गीकरण, ठीक है। तीसरा क्या है? नाम पद्धति, नाम पद्धति, नाम पद्धति। चौथा क्या है? एमिनो का विरचन है, एमिनो, एमिनो का, का विरचन, विरचन, एमिनो का क्या हो गया? विरचन। और इसके बाद भौतिक गुणधर्म है, भौतिक, भौतिक गुणधर्म, भौतिक गुणधर्म है, ठीक है। उसके बाद क्या हो गया? रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक, ध्यान देना, रासायनिक अभिक्रियाएं हैं, अभिक्रियाएं, ठीक है। उसके बाद आपका है डाई एजोनियम लवणों की विरचन, डाई एजोनियम, डाई एजोनियम लवणों का विरचन, सॉल्ट्स का विरचन, ठीक है। अब इसके बाद एट है भौतिक गुण, फिर से इनके भौतिक गुण अब आ गया, भौतिक गुण, ठीक है। इसके बाद क्या आ गया मेरे दोस्त, इसके बाद है रासायनिक अभिक्रियाएं। रे चेला बहुत काम देगा, तो समझ रहा आसान इसको, रासायनिक अभिक्रियाएं हैं। इसके बाद क्या है, रासायनिक अभिक्रियाएं। इसके बाद आपका है एरोमेटिक, अब आ गया एरोमेटिक, एरोमेटिक यौगिक, यौगिकों के, यौगिकों के संश्लेषण के संश्लेषण, संश्लेषण में, में डाई, डाई एजो, एजो लवणों का महत्व, का महत्व का मतलब होता है इंपॉर्टेंस, ठीक है। अब ये रहा हमारे चैप्टर नंबर 13। तो जल्दी से आप लोग फटाफट स्क्रीनशॉट लो, फिर मैं लेके आता हूं आपके सामने धमाकेदार चैप्टर नंबर 14। तो गाइस मजा आ रहा है कि नहीं यार? अरे पूरा मतलब नाम है। देखो पहले कहीं घर बनवाने से पहले हम उसका नक्शा बनवाते हैं, और नक्शा बनवाने से भी पहले हम ही सोचते हैं कौ गो बेडरूम बनवाएंगे, दो गो लड़का है तो दो गो बेडरूम, चार गो है तो चार गो, सीढ़ी चाहिए, बालकनी चाहिए, हैं, दो गो किचन चाहिए, ससुरा अलग होके सब तो अलग अलग एक ले लें सब, ठीक है। हाँ बहुत जालिम चैप्टर, सही बोली सानिया, जुल्मी दुनिया, जुल्मी दुनिया। आ जाओ, ये रहा चैप्टर नंबर 14। तो गाइस जरा लिखने के प्रयास करिएगा। <laughs> चैप्टर नंबर, चैप्टर नंबर 14, जिसका नाम है जैव अणु। क्या नाम है? जैव अणु। क्या नाम है? जैव अणु। इसमें थोड़ा कम पढ़ना है, इसमें याद करने वाला। 14.1 कार्बोहाइड्रेट। क्या है? कार्बोहाइड्रेट। कोशिश करेंगे पहले ये पढ़ा दें क्या, ये बहुत इजी है, खत्म हो जाएगा। प्रोटीन, प्रोटीन, ठीक है। 14.3 एंजाइम, एंजाइम, ये सब याद करने वाला है। कोशिश करेंगे हम पहले याद करने वाला पढ़ा दें, ठीक है। विटामिन, विटामिन, ठीक है, 14.4 हो गया, 14.5 न्यूक्लिक अम्ल, न्यूक्लिक अम्ल, ठीक है, उसके बाद 14.6 जो है हार्मोन, हार्मोन, ये खत्म, ये इतना पढ़ना है ये। हाँ सन्नो क्यों बार बार बोल रही हो बाय सबको? हाँ बोलो, चले चल। अब आ गया चैप्टर नंबर 15 की बारी। ये बहुलक है, इसका नाम है चैप्टर नंबर 15 और चैप्टर का नाम है बहुलक। क्या नाम है? बहुलक, बहुलक। क्या नाम है इसका? बहुलक। अब इसमें देखो 15.1 है, पहले 15.1 है, ठीक है, यानी बहुलकों के वर्गीकरण, बहुलकों, बहुलकों, बहुलकों का वर्गीकरण मतलब क्लासिफिकेशन, बहुलकों का वर्गीकरण, ठीक है। 15.2 या 15.2 भी होगा, ज्यादा नहीं है इसमें, इसमें भी 5 है। ये छोटे-छोटे चैप्टर्स हैं, थोड़ा जल्दी से खत्म हो जाएंगे आपके, तो इसीलिए कहते हैं सिलेबस खत्म हो जाएगा। काहे कहते हैं? क्योंकि मुझे पता है। बहुलकन के प्रकार, बहुलकन के प्रकार, बहुलकन के प्रकार। फिर आ गया आपका बहुलकों का आणविक द्रव्यमान, बहुलकों का, लकों का आणविक द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान, ठीक है, आणविक द्रव्यमान। फिर फोर है जैव निम्नीकरणीय बहुलक, जैव, जैव निम्नीकरणीय बहुलक, जैव निम्नीकरणीय बहुलक, ठीक है, जैव। अब पांचवा नंबर है व्यापारिक महत्व के लिए कुछ बहुलक, व्यापारिक महत्व के लिए नोट डाउन कर लो कॉपी में, पहले पे एगो सब लोग नया कॉपी बनाएंगे पार्ट 2 के लिए, सबकी नई कॉपी होनी चाहिए। स्टार्टिंग में ये लिखो, पहले just well classes, फिर मेरा नाम लिखना एरिक विकास सर टीचर, ताकि जब वो कॉपी रखे रहो, जब तुम्हारे बच्चे होंगे, तुम्हारी बीवी आएंगे, हस्बैंड होंगे, तो उनको जरूर दिखाना मैंने इंटर, क्योंकि इंटर ही बेस होता है पूरी जिंदगी का। बेस क्या होता है? इंटर होता है, इंटर ही बेस होता है। एक टीचर मैं कहना, कहा ना, मैं बताया था ना, के कि मेन होना चाहिए आपके लिए, तो आप हर कॉपी पे उसको लिखिए बेस्ट टीचर ये, ठीक है, ताकि आपको पता चले, ठीक है। चैप्टर नंबर 60, ठीक है। अब इसमें क्या है, दैनिक जीवन में रसायन, इसका नाम है, लास्ट चैप्टर है ये, दैनिक, ठीक है, दैनिक जीवन में, जीवन में रसायन, ठीक है, क्या है, दैनिक जीवन में रसायन, यही चैप्टर का नाम है। इसमें क्या क्या है, 16.1 है, 16.1 कहाँ तक, 5 तक इसमें भी है, 16.2, 16.3, 16.4, 16.5, 5 तक इसमें भी है। अब पहला क्या है, औषध तथा उनका वर्गीकरण, औषध तथा, तथा उनका वर्गीकरण। इन सब में सब, कहो तुम लोग तो सबसे इजी जो चैप्टर हो जो बहुत जल्दी खत्म हो जाए, पहले हम उसको स्टार्ट करके खत्म कर दे। जल्दी बताओ तुम लोग, मेरा साथ हो, हाँ समझ रहे हो? नहीं नहीं, बस एनसीईआरटी का सिलेबस लिखवाते हैं, पढ़ाते हो बढ़ा ली है, तुमको पता नहीं है। औषध लक्ष्य अन्योन्य क्रिया, औष, इसके बाद है औषध लक्ष्य अन्योन्य क्रिया, अन्योन्य क्रिया, ठीक है, अन्योन्य क्रिया, समझ रहे हो? यस, औषध लक्ष्य अन्योन्य क्रिया। इसके बाद है विभिन्न वर्गों का, विभिन्न वर्गों की औषधों के चिकित्सीय प्रभाव, विभिन्न वर्गों, वर्गों का, विभिन्न वर्गों का, वर्गों की औषधों के, औषधों के, औषधों के चिकित्सीय प्रभाव, चिकित्सीय प्रभाव, ठीक है, चिकित्सीय प्रभाव, क्लियर? यस। भोजन में रसायन, भोजन, भोजन में, भोजन में रसायन, ठीक है, ठीक है। उसके बाद शोधन अभिकर्मक, ये रहा आपका खत्म टोटल, इससे ज्यादा नहीं पढ़ना, लेकिन मैं पढ़ाऊंगा क्योंकि एक एक टॉपिक को पढ़ने में डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। ओके, क्लियर है इतनी सारी चीजें आपको जो मैंने अभी बताई है? सर चैप्टर 10 स्टार्ट करते हैं। अच्छा, आप लोग जैसा कहोगे। I am back, welcome dear. Organics start करो सर।
यस सर, क्लियर है। तो इतनी सारी चीजें पढ़नी है आपको, ये बढ़िया नंबर देगा और सच में आपको ये पता होना चाहिए। स्क्रीनशॉट ले लिया तो भाई आप सबको बताओ, एकमात्र यूट्यूब पे चैनल जो है इतने कम पैसे में पढ़ा रहा just well classes के बारे में सबको बताना आज जाके। Just well classes जो है, just well classes क्या कर रहा है, मात्र अभी तो ऑफर मैंने फिर दे दिया है ना, मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए में। क्या दो सौ निन्यानवे रुपए में फुल सिलेबस पूरे वन ईयर के लिए, फुल सिलेबस पूरे वन ईयर के लिए बता रहा है, पूरे वन ईयर के लिए है। ये फुल सिलेबस कब तक के लिए है? पूरे के पूरे वन ईयर के लिए है, पूरे एक साल तक के लिए ये फुल सिलेबस है, जिसमें ऑल सब्जेक्ट है। तो ऐसा कोई चैनल नहीं है जो इतने कम पैसे में आपको पढ़ाए। तो आपको काम करना क्या है, आपको बस मेरा सपोर्ट करना है। सब लोग ने, सब लोग ज्वाइन कर लिए हो कि नहीं? हाँ बोलो। दोस्तों को बताया दो सौ निन्यानवे तो बौखला गया गुरुजी। <laughs> हाँ बिल्कुल आएंगे। तो ये सारी चीजें हैं। उससे पहले आपको प्लेलिस्ट में पार्ट वन लगा है, यानी just well classes के ऐप पर, just well classes के ऐप पर, just well classes के ऐप पर आपको चैप्टर वन से, चैप्टर वन से चैप्टर नाइन तक का वीडियो, चैप्टर टू एकदम लाइन से मिल जाएगा। चैप्टर टू जो नए बच्चे उसको डेली पढ़ते रहे शुरू से, चैप्टर थ्री, चैप्टर फोर, ठीक है, चैप्टर फोर, चैप्टर फाइव, ठीक है, chapter six, chapter six, chapter seven, chapter eight, chapter nine, इतना आप जाके वहां से पढ़ सकते हैं। क्लियर है दोस्त? बहुत बढ़िया। क्लियर है कि नहीं? हाँ, तो ये सारी चीजें आपने पढ़नी है जाके। कहाँ पे ऐप डाउनलोड करना है, वहां से न्यू बैच को ज्वाइन करना है दो सौ निन्यानवे में, फिर आपकी पढ़ाई शुरू। अब मैं क्या करने जा रहा हूं, एक नया चीज मैं लॉन्च करता हूं आपके लिए, मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट अभी तक लॉन्च नहीं हुआ था, अब आपको मॉक टेस्ट मिलेगा।
अब, अब परसों से हैंड रिटन नोट मिलने लगेगा, हैंड रिटन नोट भी मिलने लगेगा, हैंड रिटन नोट भी मिलेगा। तो ये दोनों खुशखबरी आपको देना था। हाँ, लेकिन जो ज्वाइन किया है, जो पेड क्लासेस वाले हैं, ये मॉक टेस्ट उन्हीं को मिलेगा। मॉक टेस्ट जैसे मान लो, मॉक टेस्ट एक ऐसा तरीका है, 50 मिनट के अंदर, 60 मिनट के अंदर पूरे चैप्टर के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप टेस्ट के रूप में दे दोगे। समझ रहे हो? हाँ, अभी ऐप पर करवा देते हैं चेंज, ऐप पर अभी चेंज हो जाएगा, ठीक है, समझ रहे हैं? हाँ, तो कहने का मतलब ये है हमारा कि मात्र एक टेस्ट देने से ही इसका टेस्ट में क्या होता है, कहीं से भी होता है। मॉक टेस्ट में क्या होता है, चैप्टर वाइज होता है। मॉक टेस्ट में क्या होता है, चैप्टर वाइज। सिर्फ चैप्टर 1 का ही टेस्ट उसमें मिलेगा, खोलोगे तो चैप्टर 1 का फुल टेस्ट दो, फिर से आपका फुल टेस्ट देने के बाद कॉन्फिडेंट जो होगा वह हाई लेवल हो जाएगा, कॉन्फिडेंस हाई लेवल का हो जाएगा। तो ये सारी व्यवस्थाएं हैं, ठीक है। तो जितनों को जुड़ना है फटाक से आपको हमारे इस नंबर पे कॉल करना है। जिनको ज्वाइन करना है 83 18 42 15 83 पे कॉल करिए और बोलिए सर मुझे ज्वाइन करना है, ठीक है, और तुरंत आपको वो उतने पैसे में ही ज्वाइन कर दें, इकसठ ग्यारह नवासी, ठीक है। तो चलिए फटाफट या तो ऐप से ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। कल से शुरुआत करेंगे जीरो से, फिर कल 1 बजे आना बिल्कुल ना भूलिएगा। सब लोग अपने टाइम से आ जाइएगा, क्योंकि अगर एक को क्लास अगर मिस कर दिए तुम लोग, कसम से नहीं समझ में आएगा। क्या होगा, कसम से नहीं समझ में आएगा। क्लियर है? क्लियर है कि नहीं? बिल्कुल नहीं समझ में आएगा। तो ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप लोग मेरे जान नोट कर लिए होंगे। एकदम न्यू कॉपी के साथ स्टार्ट करो, आप फोटो खींच के मुझे भेजना जरूर, ठीक है। तो बाय बाय, जय हिंद, जय भारत। लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।